विल्कम बैक तो माई यूटूब चैनल तु मेरी वेज आसवी में आप लोगा स्वाकत है आज की जो मेरे रज़ लेकिया है वह है आलू परमल की काफी टेस्टी सबजी जिसको के मैंने बहुत ही कम मसालों के साथ बना के तैयार किया है इसमें मैंने वही मसालों का यूज किय किया है और यदि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर देजिए और प्रेस कर दीजिए जिसी कि मेरे सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तो आईए में इसकी रेस्पी आप लोग साथ शेयर करती तो यह मैंने परमल और आलू को छील लिया है देखिए परमल मैंने कुछ इस तरीके से छीली है तो अब हमें इनको उपर से नीचे से थोड़ थोड़ा इनका काट देना है तो परमल को हमें इस तरीके से काट लेना है यदि परमल के बीच में बीजे निकले तो आप उन बी को कर लेना है निए थोड़ी से क्रंची हो जाए तो इसी तरीके से हमें अपने आलू को भी को कर लेना है तो हमारे एलू फ्राइब हो गए तो अब हमें निकाल लेते हैं तो आदी चमजीरा, दो पिंच हींग, और मैंने फ्राइब एक आ हरी मिर्ची बना लिया तो अब हमें इसको दोलोगम में ना चोड़ दे तो फैमार समाड़र अच्छ इसे तेल नाच्छ तो हमारे méthaneल फैसे दोल अच्छ परमचि पर errors Min transformed Alty उन्हें क्वाक्षा बोलोगल में उन ँर वर में इसे अच्छ भूज लिया करें नाच्छे पानी है भूज इसमें एड कर देनी है उपर से नमक स्वाद अनुसा डालके इसको अच्छी है jak se चला लेना है एक से दो मिनिट तक हम इसको ऐसे ही चलाएंगे तो अब हम चमच गरम मसाला एट करके इसको दो मिनिट और पकने देना है तो दो मिनिट हो गए है हमारी आलू परमल की सबजी बनके बिल्कुल तयार है यह देखिए किती तेस्टी लग रही है खाने में और कलर इसका कितना सुन्दर आया है तो अब हम इसको निकाल लेते हैं तो यह हमा और आपको यदि मेरी यह रैस्पी पसंद आती है तो प्लीज मेरे वीडियो को जाकी एक बार लाइक कर दीजिए और हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो कैसी लगी आपको मेरी यारू परमल की रैस्पी तो मुझे कमेट में जरूर बताइएगा अमें स्टूडे मिलूंगी नई रैस्पी के साथ तो आज के लिए थैंक यू